शूट आउट इंड ट्रेन की पूरी कहानी चलती ट्रेन में कैसे हुआ मौत का तांडव नमस्कार मैं निशाभार्द राज और आप देख रहे हैं न्यू सौकर्स जैपोर से मुंबई चारही ट्रेन में सूमवार को महरास्ट के पालगर स्टेशन के पास अंधादुन फाइरिंग हो गई इस हादिसे में चार लोगों की मौत की पुष्टी की गई है बताया जा रहा है कि फाइरिंग करने वाले आरपीफ कॉंस्टेबल को गिरफतार कर लिया गया है हादिसे में आरपीफ के ASI और तीन यात्रियों की मौत हो गई पुलिस के मुताबिक आरोपी कॉंस्टेबल चेतन मांसी के रूप से अस्थिर है चेतन ने अचानक चलती ट्रेन में ASIT का राम पर फारिंग की इसके बाद चेतन दूसरी बोगी में गया जहां उसने तीन यात्रियों पर भी फारिंग कर दी इसमें चार लोगों की मौत एक साथ हो गई सूतरों के मताबक पालखर रेल्वे स्टेशन से निकलने के बाद चेतन ने फारिंग शुरू कर दी थी इसके बाद चेतन ट्रेन पुलिंग करके ट्रेन से कूद गया हाला कि उसे आरपी अफ के जवारों ने वहीं किरफतार कर लिया उधर शवों को पोस्ट मॉटम के लिए भी भेज दिया गया है रेले पुलिस ने मामले में जाच भी शुरू कर दी इतना ही नहीं चेतन के साथ तैनात दोनों कॉंस्टेबल से भी आज पूछ ताच की जा रही है आरोपी चेतन ने अपने सर्विस गन AKM से फारिंग की ये AK47 का मॉडिफाइड वर्जन है आरोपी ने ट्रेन में तीन जगा फारिंग की उसने B5 कोच में दो लोगों को गोली मारी जबकि एक को पैंटरी और एक को S6 में गोली मारी DRAM नीरच कुमार ने बताया कि आरोपी चेतन को बोरी बली पोलिस स्टेशन ले जाया गया जहां उससे पूछ ताच की जा रही है अभी फारिंग की वज़ा तो सामने नहीं आई है